आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
If a vector b vector two दो इस तरह से VECTOR है, मॉडुलस ए दिया हुआ है बी दिया हुआ है, ठीक है। ए दोनों के बीच में डॉट है वो टू है। एक रिलेशन है सी VECTOR में, वो क्या है कि two into a a cross b minus three b vector, ठीक है। देन अपने को फाइंड करना है ए बी और सी के बीच में एंगल अगर थीटा है तो सिक्स थीटा बाई पाई की वैल्यू अपने को बता दो क्या हो जाएगी, ठीक है। सो आप इस रिलेशन को ध्यान से देखते हैं, two a vector cross b vector minus three b vector, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ सबसे पहले तो मेरे को डॉट प्रोडक्ट, ठीक है, विद, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ b vector with b vector वो साइड्स, ठीक है, तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा, ये तो आ जाएगा सी डॉट बी, इधर से आ गया two a vector cross b dot b vector minus three b dot b, ठीक है। सो ये तो हो गया सी डॉट बी या बी डॉट सी एक ही बात है, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या होगा, ये देखिए इसके लिए मेरे को ये हो गया two into box of A B C A B B scalar triple product minus three modulus of b का होल स्क्वायर, ठीक है। सो अगेन ये तो मेरे पास जीरो हो गया सिंपली, क्योंकि ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, ठीक है। इसका अगर कोई भी एक, ये क्या होता है, एक तरह से डिटर्मिनेंट होता है, और ये डिटर्मिनेंट होता है तो डिटर्मिनेंट के एनी टू रोज और कॉलम्स, ठीक है, अगर सेम हो तो उसकी जो डिटर्मिनेंट की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, जीरो। तो इस केस में ये बी और ये भी दोनों सेम है तो ये जीरो हो जाएगा। हेंस मेरे पास यहाँ से जो बी डॉट सी जो आया वो कितना आया, माइनस के थ्री मॉडुलस ऑफ बी का होल स्क्वायर, ठीक है। सो ये हो गया modulus of b modulus of c, दो बी और सी के बीच में जो एंगल है उसको वो उसको बोल रखा है थीटा, तो ये हो जाएगा cos theta equal to minus के three times of modulus of b का होल स्क्वायर। तो एक बी से एक भी कैंसिल आउट हुआ, तो कॉस थीटा कितना आ गया, माइनस के three modulus of b upon modulus of c, ठीक है। सो बी VECTOR तो मेरे पास फोर है, ठीक है। ए डॉट बी क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है टू। सो मैं यहाँ से क्या है मेरे पास अगर सी का मॉडुलस किसी तरह से मिल जाए तो मैं यहाँ पे क्या निकाल सकता हूँ, मॉडुलस ऑफ सी अगर मिल जाए तो मेरे को ये क्या है कॉस थीटा निकल जाएगा, ठीक है। सो इस रिलेशन को अगेन अपना रिकंसिडर करते हैं, ठीक है। तो जो सी VECTOR क्या था, रिलेशन था अपना टू टाइम्स ऑफ ये आ गया था ए क्रॉस बी, minus three b vector, ठीक है। सो मैं इसको क्या कर सकता हूँ, थ्री बी VECTOR को इधर ले आता हूँ, three b vector plus c vector equal to two times of a cross b. So मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, दोनों का मॉडुलस ले लेता हूँ, इसका भी मॉडुलस, ठीक है, और होल स्क्वायर कर देता हूँ। सो ये क्या हो जाएगा, three of modulus of b इसका whole square plus modulus of c का whole square plus two into three b vector dot c vector. इधर से कितना हो जाएगा, फोर ऑफ ये ए क्रॉस बी के मॉडुलस का होल स्क्वायर, ठीक है। सो यहाँ से ये देखिए, सबसे पहले तो ये इतना आ जाएगा थ्री इंटू सॉरी नाइन होगा यहाँ पे, थ्री का स्क्वायर है, ठीक है। सो ये तो आ गया मेरे पास nine into modulus of b का whole square plus modulus of c का whole square plus six times of b dot c, ठीक है। इधर से कितना निकल के आया मेरे पास, ये देखिए फोर टाइम्स ऑफ, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ से ए क्रॉस बी के मॉडुलस को, ये modulus of a square modulus of b square minus a dot b के मॉडुलस का होल स्क्वायर, सिंपली ये लिख सकता हूँ, ठीक है। सो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, ये nine times modulus of b की वैल्यू जो है ये क्या दी हुई है फोर, तो ये sixteen plus modulus of c का whole square plus six times of b dot c की वैल्यू यहाँ से मैं क्या उठा कर रख सकता हूँ, ये वाला रिलेशन, ठीक है। इसकी जो वैल्यू है ये आ जाएगी माइनस के three into modulus of b का स्क्वायर, तो माइनस के three into modulus of b का स्क्वायर, ठीक है। सो यानी थ्री पे मॉड नहीं, स्क्वायर नहीं है, सिर्फ मॉडुलस ऑफ बी पे स्क्वायर है, ठीक है। सो ये हो जाएगा four times of modulus of a दिया हुआ है वन, बी दिया हुआ फोर, तो ये वन इंटू फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस जो ए डॉट बी की जो वैल्यू है ये दी हुई है टू, तो टू का स्क्वायर फोर, सिंपल, ठीक है। तो अगेन यहाँ से मेरे पास कितना आ गया, ये तो हो गया nine into sixteen plus modulus of c का square minus eighteen into modulus of b की जो वैल्यू है ये फोर है, तो ये सिक्सटीन हो जाएगा इक्वल टू में four into sixteen minus four that will be equal to twelve, ठीक है। सो ये मॉडुलस ऑफ सी का whole square minus nine into sixteen equal to ये हो जाएगा सिक्सटीन इंटू थ्री, यानी मॉडुलस ऑफ सी का whole square equal to sixteen into three plus nine twelve, ठीक है। तो मॉडुलस ऑफ सी की जो वैल्यू है ये मेरे पास कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगा फोर, और रूट ट्वेल्व कितना होता है two root three, that will be equal to eight root three, ठीक है, modulus of c. So mod c की वैल्यू मिल गई, तो यहाँ से मेरे पास कॉस थीटा तो ऑलरेडी मैंने निकाला हुआ है, हेंस कॉस थीटा क्या है माइनस के Three times of b vector का मॉडुलस अपॉन सी VECTOR का मॉडुलस। तो माइनस के three times of b vector तो है फोर अपॉन सी का मॉडुलस है eight root three, that will be equal to यहाँ से आ जाएगा टू माइनस के रूट थ्री बाई टू। ठीक है, जब कॉस थीटा की वैल्यू मेरे पास माइनस के रूट थ्री बाई टू आ गई, इट मीन्स यहाँ से मैं क्या बोल सकता हूँ कि जो मेरा थीटा कितना होगा, थीटा निकल के आ जाएगा वन फिफ्टी डिग्री यानी नाइन्टी प्लस सिक्सटी डिग्री। ठीक है, यानी वन फिफ्टी डिग्री, क्योंकि कॉस सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है। ठीक है, तो ये वन सिक्सटी यानी five pi by six. So value किसकी पूछी है, six into five pi by six upon pi, तो ये हो जाएगा answer is five. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।